My dear friends, welcome back to KS Educational and I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। 26 दिसंबर जो इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स का डिस्कशन है आप लोगों के लिए वो भी आउट हो चुका है और जो वीडियो है वो मैंने आप लोगों के लिए अपलोड कर दिया है, उसको जाकर अभी देख लें। एंड सबसे जो इंपॉर्टेंट बात है कि किसी भी बैकग्राउंड से आप हो, आपके सामने कोई भी एग्जाम हो, क्या आप उसको क्लियर कर सकते हैं या फिर वो होगा या नहीं होगा, ये आपके मन में हमेशा सवाल रहता है। My dear friends, आप किसी भी बैकग्राउंड से हो, आपके सामने कोई भी एग्जाम हो, और मैं तो ये बोलूं सीधा कि इस बार का लक्ष्य आपका होना चाहिए कि SBI आपके सामने पीओ और क्लर्क दोनों है तो वो क्वालिफाई आपका होना चाहिए। कैसे होगा? अगर आप हिंदी मीडियम स्टूडेंट से हैं तो नो मैटर कि आपने आपने अपनी पढ़ाई, अपना आपका जो बेसिक है वो आपका हिंदी मीडियम का है, क्या आपका क्वांट अच्छा नहीं है, क्या आपका रीजनिंग अच्छा नहीं है, क्या आप इंग्लिश में स्कोर नहीं कर सकते हैं? सारे सवालों का जवाब मैंने इससे पहले भी आप लोगों को बताया है और मैं अभी भी बता रहा हूं कि मतलब आपके लिए कोई मतलब ही नहीं रखता है कि आप किस बैकग्राउंड के हैं। आपका कंटिन्यूटी, आपका जो डेली रूटीन है, आपका जो आप कितना डिसिप्लिन्ड हैं, ये बस मैटर करता है। और एक सवाल हमेशा मन में खुद से पूछिए, क्या मैं इसको नहीं कर सकता हूं? क्या इस बार का SBI PO या क्लर्क मैं नहीं निकाल सकता? आप बिल्कुल निकाल सकते हो। और ये सवाल का जवाब आप खुद दोगे जब आप उस पर मेहनत करोगे। इसीलिए आपके सामने जो लक्ष्य है, आपके सामने जो पीओ और क्लर्क्स का एग्जाम है अभी, इस पे फोकस कीजिए। इस एग्जाम के पेपर्स को देखिए, इस एग्जाम में क्या पैटर्न पूछा जा रहा है उसको देखिए, उसके अनुसार अपने पढ़ाई को आगे बढ़ाइए। और सबसे बड़ा बात कि जो मॉक टेस्ट होता है, जहां से आप अपना मैक्सिमाइज कर सकते हैं, जो आपका स्ट्रॉन्गेस्ट पॉइंट है उस पर और ज्यादा फोकस कीजिए ताकि उसमें एक नंबर आपका डिडक्ट नहीं हो। जिस दिन आपने ये कर लिया, और सबसे बड़ी बात कि जब आपका स्ट्रॉन्गेस्ट सेक्शन स्ट्रांग हो जाता है तो फिर आपको वर्क क्या करना है, वीकेस्ट सेक्शन पे। जो आपका वीकेस्ट सेक्शन है उसको जैसा ही आप स्ट्रांग बना देते हैं, मतलब आपका वो जो एक बॉर्डर होता है वो आपका क्रॉस कर जाएगा। और यही तो आपको करना है। तो इस बार का लक्ष्य आप लोगों का होना चाहिए SBI PO या फिर SBI CLERK, और वो चीज आपको क्लियर करना है, चाहे वो आप अपने जिस भी टॉपिक से करें, आप अपने क्वांट के बेसिस पे करें, आप अपने रीजनिंग के बेसिस पे करें, या फिर करंट अफेयर्स के बेसिस पे करें, या फिर इंग्लिश के बेसिस पे करें। किसी भी दो टॉपिक पे अगर आपका कमांड है, किसी भी दो टॉपिक में बहुत अच्छा स्कोर अगर आप कर लेते हैं, तो आपको ये एग्जाम क्वालिफाई कराने से, ये एग्जाम को क्रैक करने से कोई नहीं रोक सकता। तो आज बस इसी बात को आप सोचते हुए आगे बढ़िए कि हाँ, ये एग्जाम मैं कर सकता हूं, मेरे सामने जो पीओ और क्लर्क का लक्ष्य है इसको मैं क्रॉस कर सकता हूं। I hope कि ये चीज बहुत अच्छे से क्लियर होगा। फिलहाल KS Educational Hub को आप सब्सक्राइब कर लें और जो मैं करंट अफेयर्स का सेशन आप लोगों को यहाँ पर प्रोवाइड करता हूं उसको गो थ्रू करें।